हर्याणा में लोकसभा चुनाव से ठीक पहली बीजेपी ने बहुत ही बड़ा फैसला लिया और इस फैसले ने हर्याणा में बीजेपी के क्लीन स्वीप की संभावना को और ज्यादा बढ़ा दिया बीजेपी हर्याणा के अंदर असी बीस के ऐसे फॉमुले पर काम कर रही है जिसने विरोधियों को मुश्किल में डाल दिया मैं नायव सिंग इस्वर की सब्त लेता हूँ कि मैं विजिद्वारा स्तापिद भार्त के सविधान के प्रती सची स्रद्धा और निस्था रखूँगा मैं भार्त की परभूता और अखंडता अक्षून रखूँगा मैं हर्याना राज्या के मुख्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का सरद्धा पुरुवक और सुद अंतकर्ण से निर्वहन करूँगा अपने राजनेतिक जीवन के शुर्वात से ही लोक सफा चुनाव के ठीक पहले बीजेपी ने हर्याना में अपना कप्तान बदल दिया है हर्याना के अंदर बीजेपी ने इतना बड़ा फेर पदल किया है कि विरोधी नेता चौक के हैं मनोहर लाल खटर ने मुक्षे मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है और इस्तीफी के फोरण बाद बीजेपी के OBC नेता नायब सैनी ने शपत ले ली है आखिर अचानक खर्याना में इतना बड़ा फैसला क्यों लिया गया इन सभी सवालों का जवाब हम आपको देने वाले है ये बीजेपी की आजमाई हुई काम्याव रणनीती है ठीक ऐसा ही गुजरात में विधान सवा चनाव से पहले बिजयरूपानी को बदल कर भूपेंद्र पटेल को गुजरात का मुक्य मंत्री बना दिया गया था नायब सैनी को रुक्षत्र से सांसत है अक्टूबर 2023 में ही बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था 25 जनवारी 1970 को आप बाला के गाउं मेजापुर माजरा में उनका जन हुआ था अपने सामाजित जीवन की शुरवात नायब सैनी ने राश्रिय स्वैम सेवक संसे की थी साल 2014 में नायब सैनी नारायन गड़ से विधायक बने हर्याना के फेर बदल की बड़ी वज़त दुश्यंत चौटाला की बार्टी जन नायक जनता पार्टी से कटबंधन के तूटने को भी बताया जा रहा है लेकिन जन नायक जनता पार्टी लोकसभा की दो सीटों की मांग कर रही थी लेकिन बीजेपी सिर्फ एक सीट देने को तैयार होए आखिर कार ये गड़ बंधन तूट गया सैमती नहीं बन पाए उमीद थी कि गड़ बंधन हो जाएगा क्योंकि गुरुग्राम दौरे के दौरान प्रदान मंत्री के मंच पर डिप्टी सीम दुश्यंत चौटाला मौजूद थे लेकिन फिलहाल बात भिगड़ चुकी है बीजेपी दुश्यंत चौटाला से रिष्टा तोड़ कर ये साब संदेश देना चाहती है कि वो हर्याना में गैर जाट की राजनीत करेगी हर्याना में गैर जाट वोट असी फीसर और जाट वोट बीस फीसदी है दुश्यंत के अलग-अलग चुनाओ लड़ने से जाट वोटों में बटवारा होगा क्योंकि इससे जाट वोट एक तरफा भूपेंद रोड़्डा की अगवाई वाली कॉंग्रेस को ही नहीं मिलेंगे इससे बीजेपी को कुछ सीटों पर फायदा हो सकता है चौधरी विरेंद्र सेंग के बेटे और इसार से बीजेपी सानसद विजेंद्र चौधरी भी अब कॉंग्रेस में जा चुके है सवाल ये है कि क्या ये भी बीजेपी की गैर जाट राजनीती का ही हिस्सा है लेकिन मनोहर लाल खटर को मुक्ष्यमंत्री पद से हटाये जाने पर राजनीती भी हो रही है कॉंग्रेस पार्टी के मताबिक इसकी वज़ा जनता की नाराजगी है अलाकि प्रधान मंत्री मोधी ने हर्याणा की रैली में ही मनोहर लाल खटर की इमानदारी और साद्गी की काफी दारीफ की थी जिससे ये साफ पता चलता है कि खटर को आगे भी बड़ी भूमिका और बद मिलनता है हर्याणा में बीजेपी ने क्लीन स्वीप करने के लिए अपना लॉंचिंग पैड तयार कर लिया है और जल्द ही वो और भी कई बड़े फैसले ले सकती है और जल्द है